आज के लेसन में paintbrush की हेल्प से और बीज वैक्स की हेल्प से batik painting को करेंगे। मैंने दो तीन टाइप्स के ब्रशेस रख लिए हैं but I will be using the most thin brush zero size का ब्रश मैं यूज़ कर रही हूँ। बीज वैक्स को मैंने मेल्ट कर लिया है और मैंने इसको स्टोव पर ही रखा हुआ है और वो कॉन्स्टेंटली जो है मेरी वैक्स जो है वो मेल्ट हो रही है। और मीन वाइल मैं ब्रश को डिप करके थोड़ी सी वैक्स लेकर सारी आउटलाइन जो है उसको मैं फिलअप कर लूँगी। स्केच मैंने बिल्कुल वैसे ही किया है जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अपने पेपर पे आपने एक रफ स्केच जो है वो ड्रॉ कर लेना है और फिर उसको अपने फैब्रिक के नीचे रख के उसको ट्रेस कर लेना है। जो जब हम ब्रश से वैक्स की एप्लीकेशन करते हैं तो ये थोड़ा सा ट्रिकी बिजनेस होता है। उसकी रीज़न ये है कि कोई भी छोटा सा भी ऑर्फिस आपका रह जाता है जहाँ पे दो लाइंस जॉइन नहीं होती हैं और एक माइन्यूट सा भी ऑर्फिस रह जाता है तो वहाँ से आपका पेंट जो है वो बड़ा बुरे तरीके से स्प्रेड होता है और वो बाहर निकलता है। तो इसलिए आ, हमें बहुत केयरफुली जो है ब्रश के हेल्प से जो है ये यूज़ करना होती है वैक्स को। और मैं सिर्फ बीज वैक्स को यूज़ कर रही हूँ, पैराफिन को नहीं कर रही, क्योंकि I believe कि बीज वैक्स जो है आ, उसको ब्रश की हेल्प से हैंडल करना ज़रा इजी होता है। सेकेंडली जो पैराफिन वैक्स होती है वो कुछ चिप ऑफ भी हो जाती है। आप जब उसको स्टेंसिल के साथ भी यूज़ कर रहे होते हैं तो एट टाइम्स वो चिप ऑफ भी हो जाती है, लेकिन क्योंकि हमने उसमें बीज वैक्स ऐड की होती है तो वो थोड़ी सी उसको स्ट्रेंथ दे देती है। But I am using purely beeswax और इसका रिज़ल्ट जो है वो मुझे बेहतर लगता है। आप दोनों को एक्सपेरिमेंट करके देखें और आप देख लें कि आपको क्या बेहतर लगता है। जो मिडल एरिया है उसको मैंने पूरा वैक्स के साथ फिल किया है। उसकी रीज़न ये है कि मैं मिडल वाले पोर्शन को वाइट ही रखना चाहती हूँ, तो मैं जिस जिस एरिया को बेसिकली वैक्स कर रही हूँ वो एरिया वाइट अपेयर होगा। मैंने एक फ्लावर जो है वो ड्रॉ किया था एज you can see, और साथ कुछ पैरट्स जो हैं वो राइट साइड पे मैंने ड्रॉ किए हैं। तो I just wanted to show you कि अगर आपके पास tjanting tool नहीं भी है या फिर you are having trouble using the tjanting tool, तो you can equally work well with any type of paint brush. Paint brush की जो है वो um, सबकी अपनी वैसे तो ग्रिप होती है, लेकिन मेरा ख्याल है कि tjanting tool की ग्रिप जो है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको अचीव हो जाती है as compare to paint brush.
paintbrush को थोड़ा सा ज़रा वैक्स के साथ मुझे लगता है कि डिफ़िकल्ट है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है। बहुत सारे लोग जो हैं उनकी ग्रिप जो है वो paintbrush के साथ बहुत अमेजिंग होती है। तो ये बस पर्सनल प्रेफरेंस और आपकी अपनी हैंड ग्रिप होती है, इसमें कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। और अगर आप नहीं भी tjanting tool लेना चाह रहे या आपको नहीं इजीली अवेलेबल, तो आप अपने paintbrush के साइज़ को बड़ा कर लें। What I mean by size बड़ा करना वो ये कि जो tjanting tool होता है उसके डिफरेंट साइजेस होते हैं। जो उसकी जो उसकी नोज़ल होती है जहाँ से वैक्स निकलती है वो मल्टीपल साइजेस की होती है। तो आप जब अपनी नोज़ल जो है वो आप जब आप अपनी आउटलाइन थिन रखना चाहते हैं तो आप नोज़ल जो है वो छोटी लेते हैं। लाइकवाइज अगर आपको लाइन थिन रखनी है तो फिर आप अपना ब्रश साइज छोटा लेंगे, ज़ीरो का लेंगे या वन का लेंगे। लेकिन अगर आपको अपनी आउटलाइन थिक रखनी है तो फिर आपको ब्रश साइज भी बड़ा लेना होगा। लाइकवाइज आपको अपने tjanting tool का जो है वो साइज़ भी बड़ा लेना होगा। तो ये बस आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है कि आपको अपना साइज़ जो है वो क्या रखना है। आ, मुझे जो है वो यूजुअली थिक लाइन ज़्यादा जो है अपील करती हैं, लेकिन अगर आप जो है थिन लाइंस के साथ काम करना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली छोटा ब्रश ले लें या फिर tjanting tool का छोटा साइज़ ले लें। तो ऑलमोस्ट मेरा जो है आ, सारा आउटलाइनिंग का वर्क जो है वो that is done. It took a lot of time, nearly two and half hours, और सिर्फ इसकी आउटलाइनिंग में, इसीलिए मैंने इसको इसकी स्पीड जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा की है ताकि ये बहुत ड्रैग ना हो वीडियो और छोटे टाइम में जो है मैं आपको सारी बात भी बता दूं और आप पूरा प्रोसेस भी अच्छे तरीके से देख लें। तो after I am done with this outlining thing, तो फिर जो है हम इसको पेंट करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा लाइट का भी यहाँ पे इशू है। रीज़न बीइंग कि I am working near my stove, वहाँ बीज वैक्स जो है उसको आप हीट से उतार के काम नहीं कर सकते। तो पेंट जो है वो मैं अपने स्टूडियो में करूँगी। Then I will show you कि एक छोटा सा अगर ऑरिफिस भी रह जाता है आपका आउटलाइन हुए बगैर, तो आप देखेंगे कि पेंट किस तरह से स्प्रेड होता है। So as you can see कि मैंने अपना painting प्रोसीजर जो है वो स्टार्ट कर दिया है। अगेन painting भी बहुत पेशेंस का काम है, टाइम टेकिंग है, और फिर मेरा जो कैनवस है, silk का कैनवस ही कह सकते हैं आप इसको, वो भी काफ़ी बड़ा साइज़ है, तो it will take a lot of time. इसीलिए मैं थोड़ा सा इसकी स्पीड जो है वो भी इंक्रीज़ कर दूंगी ताकि जो है आप पूरा प्रोसेस भी देख सकें और आपको ज़्यादा ड्रैग भी ना लगे।
तो मैंने मल्टीपल शेड्स जो हैं उनको अपनी पैलेट में ऑलरेडी डाल लिया है और मैं जल्दी जल्दी जो है वो हर कलर को जो है वो ऐड इन करती जाऊंगी ताकि जो है ब्लेंडिंग का इफ़ेक्ट जो है it should be always there और अलग अलग कलर्स जो हैं वो पड़े हुए नज़र ना आए, बल्कि सब कुछ मर्ज्ड ब्लेंडेड सा ही एक इफ़ेक्ट लगे।
So I keep painting the remaining portion. और इसमें जो ब्लू है, एक तो मेरी पैलेट में आपको ब्लू नज़र आ रहा है और जो मैंने पहले एक ब्लू यूज़ किया है वो वो वाला है जो कि हॉट वाटर रिएक्टिव डाई होता है, जो कि हमारे डायर के पास होता है। और अगर आप देखें तो राइट वाला जो मेरा पैरट है उसकी बीक से थोड़ा सा कलर ब्लीड कर गया है। उसकी रीज़न ये है कि बहुत छोटा सा एक ऑर्फिस था जो कि I could not see and I believed कि मैंने सारा एरिया फिलअप कर लिया है, बट I felt like कि वो उस वक्त मुझे नहीं लगा। अब मुझे फील हुआ कि वो एरिया जो है वो फिलअप नहीं हुआ था, इस वजह से जो लास्ट वाला मेरा पैरेट है उसकी आप बीक देख रहे हैं कि वो थोड़ा सा उससे कलर जो है वो स्प्रेड हो गया है। इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन जब आपको लगे कि आपका कलर जो है वो ब्लीड कर गया है तो उसके लिए आपको अपना बैकग्राउंड कलर जो है उसको डार्क करना चाहिए ताकि जो है जो ब्लीडिंग हुई है वो फिलअप हो जाए। जब आप डार्क कलर उसके ऊपर पेंट कर लेंगे तो समहाउ आप ब्लीडेड पोर्शन को जो है वो कवर कर लेंगे और वो इतना दिखेगा नहीं। मैंने ऑलरेडी प्लान किया था कि मैं बैकग्राउंड अपने पैरेट्स का जो है वो ब्लैक रखूँगी और जो फ्लावर वाला एरिया है उसको मैं मल्टीपल कलर्स में पेंट करूँगी। तो इसलिए I am not much worried कि मेरा जो कलर है वो ब्लीड हुआ है। I definitely deal with it soon इंशाल्लाह।
सारा जो है वो पैरेट्स मेरे हो गए हैं तो अब मैं बैकग्राउंड को ब्लैक पेंट करना स्टार्ट करती हूँ। और अब क्योंकि मुझे ऑलरेडी आइडिया हो चुका है कि कहाँ कहाँ पे जो है वो ब्लीडिंग पॉसिबल है तो मैं अपने वहाँ उन एरियाज़ में जो है जो ब्लैक का कलर है, ब्लैक पेंट होगा, उसको मैं ज़्यादा हैवी नहीं करूँगी, बल्कि it's just like I am staining the silk. छोटे छोटे से एरियाज़ में I am just touching my brush और जो कलर है वो खुद से स्प्रेड हो रहा है। उसकी रीज़न ये है कि मैं अगर ज़्यादा क्वांटिटी कलर की यूज़ करूँगी ब्लैक पेंट की, तो जहाँ जिस ऑर्फिस से ऑरेंज या ग्रीन जो है ब्लीड किया है उसी ऑर्फिस से ब्लैक ब्लीड करके बीक के अंदर जा सकता है या किसी ऐसे एरिया में जा सकता है जहाँ पे मैं नहीं चाह रही कि ब्लैक कलर जाए। So I am just trying to stain the silk और मैं बहुत डिटेल में जो है वो ब्रश के साथ कलर नहीं कर रही। इसका जो जब आपकी माइन्यूट सरफेसेस में आपने फिलिंग करनी होती है तो उसका तरीका ये होता है कि बस आपने अपने paintbrush को silk के साथ टच करना है, कलर को स्प्रेड होने देना है, मीन वाइल दूसरे पोर्शन में काम करें और जब वो स्प्रेड हो जाए पूरे तरीके से एंड यू फील लाइक कि अब मज़ीद स्प्रेडिंग नहीं होगी, तो तब आप जो माइन्यूट एरियाज़ होते हैं, टाइनी एरियाज़ होते हैं, वहाँ पर जो है आप अपने ब्रश को दोबारा से टच करके उन एरियाज़ को भी फिलअप कर लें। अदरवाइज़ अगर एक ही दफ़ा बहुत ज़्यादा वॉल्यूम देंगे पेंट का तो फिर जो है वो थोड़ी सी अनकंट्रोलेबल सिचुएशन जो है दैट कैन बी पॉसिबल और उसको फिर आप of course there is no reversal, तो इसलिए पहले ही एक्ट वाइजली।
ये वाला मेरा पोर्शन जो है दैट इज़ डन। तो अब मैं फ्लोरल एरिया की तरफ आती हूँ और उसके लिए जो है अगेन मैं आ, जो स्टार्टिंग एरिया है पैटल का उसमें ऑरेंज ब्राउन को जो है वो यूज़ कर रही हूँ और जो रिमेनिंग एरिया होगा पैटल का उसको मैं येलो से फिलअप करूँगी, मेकिंग श्योर कि कलर जो है वो मेरा वेट ही हो ताकि येलो उसके अंदर जो है अच्छा सा ब्लेंड हो जाए। नेक्स्ट कम्स लीव्स। तो लीव्स में भी मैं दो शेड्स ग्रीन की और थोड़ा सा वाइट जो है वो बीच में ऐड इन करके पेंट करती जाऊंगी।
लीव्स मेरे ऑलमोस्ट हो गए हैं और जो बैकग्राउंड है उसमें मैंने कुछ इरेगुलर शेप्स जो हैं वो ड्रॉ की थी, तो उनको मैं मल्टीपल कलर से जो है फिलअप कर लूँगी, लाइक ब्लूज, पिंक्स। और यहाँ पर एक मेरा फ्लावर अभी भी रहता है, तो मेरे ख्याल में मैं पहले अपने फ्लावर को पेंट कर लेती हूँ और फिर जो है वो मैं बैकग्राउंड का एब्स्ट्रैक्ट जो मैंने शेप्स बनाई हैं इरेगुलर टाइप उनको फिलअप कर लेंगे। So I am starting with the pink paint followed by some white और येलो, थोड़ा सा ऑरेंज भी, I am giving a hint of orange, और येलो पिंक के साथ मिक्स करके मैं पूरी पेटल को जो है वो कलर करूँगी। आई फील कि यहाँ पे ना बस पिगमेंट नहीं था, थोड़ा सा स्प्रेड ही हुआ था, तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा और मैंने पेंट लगा दिया है। जहाँ पे भी आपको लगे कि कलर जो है वो बहुत डल है और दैट्स नॉट पिगमेंटेड एरिया और सिर्फ जो है वो स्प्रेडिंग हुई है, तो उस एरिया में आप सिर्फ अपने ब्रश को टच करें और वो जो कलर है, पेंट है, वो ख़ुद से स्प्रेड हो जाएगा। ये मेरा एरिया थोड़ा सा आउट ऑफ कैनवस था। सेकेंडली ये वाला वैसे भी एरिया हेमिंग में चला जाएगा, but I have to paint it, क्योंकि जब हेमिंग हो जाएगी तो फिर उसके बाद पेंट नहीं हो सकता। तो इट्स बेटर कि ज़्यादा एरिया को पेंट कर लिया जाए इंस्टेड के बाद में किया जाए। और ये वाला भी जो मैंने डार्क ब्लू यूज़ किया है, ये भी वही वाला डाई है जो हॉट वाटर में मिक्स होता है और डायर्स के पास अवेलेबल होता है। आप कम्प्लीटली उनके वाले जो डाइज होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं, उनका भी एक अच्छा इफ़ेक्ट है। आ, मेरा दोनों के साथ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, silk paints के साथ भी और जो डायर्स वाले पेंट्स होते हैं वो भी बहुत अच्छे रहते हैं।
So my whole fabric is almost done और मैंने सारे एरियाज़ को पेंट कर लिया है। अब मैं इसको आराम से टाइम दूंगी कि ये आराम से अपना ड्राई हो जाए और फिर हम इसको आयरन करेंगे between the layers of newspaper ताकि जो है वैक्स इसकी मेल्ट हो जाए और फिर हम इसको स्टीम प्रेस कर लेंगे ताकि जो है ये कलर्स जो हैं अपनी जगह पे फिक्स भी हो जाएं। ये मेरा ड्राई हो चुका है फैब्रिक और अब जो है मैं इसको आयरन कर लेती हूँ by keeping it between the layers of newspaper. Cotton setting पे मेरी आयरन है और अब इसको जल्दी से मैं आयरन कर लेती हूँ, फिर आई शो यू कि how does it looks like.
जी तो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। कहीं पर भी वैक्स जो है उसका रेजिडुअल नहीं है और हर जगह से वैक्स अच्छे तरीके से उतर चुकी है। So next what I do is कि मैं इसको बैक साइड से आयरन कर लूँगी by keeping my iron at silk setting और फिर देखते हैं कि आपको मैं इसकी फाइनल लुक जो है वो दिखाऊँगी।